तो hello and welcome back guys, आप सभी को janatha garage की एक और नई वीडियो में फिर से स्वागत है। आज हम बात करेंगे बोलेरो पिकअप में वाइट स्मोक और ब्लैक स्मोक जो मिक्स होकर नीला धुआं होती है या काला धुआं ज़्यादा आती है, तो वो गाड़ी में क्यों आती है और लो पिकअप भी गाड़ी में हो जा रही है। बोलेरो महिंद्रा DI है तो इसमें ब्लैक स्मोक और पिकअप बहुत ही लो है। तो हमने जो है यहाँ पे इसका EGR खोला हुआ है और EGR का कंडीशन देख लो भाई साहब, पूरा ही टोटली ब्लॉक हो चुका है।
यत्रो पो भयो
देख सकते हैं आप यहाँ पे कितनी बुरी कंडीशन में हुआ है ये EGR का। इसमें यहाँ पे बेल तक कुछ दिख ही नहीं रहा है इसके अंदर। तो यहाँ पे आप फोटो में देख सकते हैं इसका कितना बुरा कंडीशन हुआ पड़ा और इसके अंदर से इसका भेल को भी देख लो कितना पूरा ही जाम होकर स्टॉक हो चुका है अंदर। तो चलिए इसको हम क्लीन करेंगे और उसके बाद इसको हम गाड़ी में फिट करेंगे। तो इस गाड़ी में जो समस्या थी, हमने इसका पंप को भी सर्विसिंग कराया। पंप सर्विसिंग कराने के बाद भी, पंप नोजल सर्विसिंग कराने के बाद भी इस गाड़ी में जो है पिकअप नहीं आ रही थी। तो हमने इसका EGR check किया, इसमें जो फ्यूल ज़्यादा भी पी रही थी ये गाड़ी, तो हमने इसका पंप और नोजल बनाया। देख सकते हैं आप यहाँ पे गाड़ी तो फ्यूल अभी जो माइलेज होती है वो एकदम अभी ठीक हो गई, गाड़ी में पिकअप वगैरह सब ठीक हो गई, लेकिन इसका धुआं जो है वो कंट्रोल नहीं हो रहा है। तो हमने इसका EGR खोल के देखा तो EGR देख लो, पूरा EGR कितना बुरा कंडीशन में है। देख सकते हैं यहाँ पे कार्बन, तो अभी तक ये सफाई नहीं हुआ है। तो इसको हम चलिए सफा करेंगे और उसके बाद आगे की हम इसकी काम को स्टार्ट करेंगे। चलिए फटाफट से पहले इसको सफा कर लेते हैं। तो यहाँ पे देख लो, इसको हम अभी पहले कार्बन जो है यहाँ पे इसको अच्छे से सब फटाफट से क्लीन कर लेते हैं। और पता नहीं है इसके अंदर से इसका जो ऊपर का जो वाशर होता है जल कर देखिए पूरा कितना ही ख़त्म होकर पूरा बुरी तरीके से ख़त्म हो चुका है ये। देख रहे हो कितना बुरा कंडीशन में है भाई। अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को ज़रूर लाइक कर दें। प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें, क्योंकि मैं ऐसा वीडियो लाता रहता हूँ। बोलेरो की डीजल गाड़ी हो गई, पेट्रोल गाड़ी, आपको कोई भी गाड़ी किसी भी तरीके की समस्या आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, मैं उसका वीडियो बनाकर आपको ज़रूर बताऊँगा। तो प्लीज़ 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 चैनल को सब्सक्राइब कर दें और सब अपने दोस्तों के पास शेयर भी कर दें और वीडियो को लाइक भी ज़रूर करें। देख सकते हैं हमने इसको अभी पेचकस से इसको पहले मार ठोक ठोक कर इसको हम जो है अभी क्लीन कर रहे हैं।
तो हमने इसको लगभग क्लीन कर लिया है और यहाँ पे देख सकते हैं इसका जो अंदर वाला भेल है वो लगभग अब दिख रहा है। पहले की कंडीशन आप यहाँ पे स्क्रीन की साइड में देख सकते हैं, पहले कैसा था और अभी इसका अंदर का भेल लगभग कितना क्लियर दिख रहा है। तो हम इसको इसी तरीके से पूरा क्लियर कर लेंगे। क्लियर करने के बाद उसके बाद गाड़ी में फिट करेंगे, उसके बाद हम इसका स्मोक और पिकअप भी चेक करेंगे। चलो इसको और अच्छे से क्लीन कर लेते हैं, उसके बाद गाड़ी में हम इसको फिट कर कर अगली पार्ट में आपको हम दिखाएंगे। तो ये पार्ट 1 है, अभी पार्ट 1 में इतना ही काम अभी दिखाएंगे हम आपको और पार्ट 2 में आपको अलग दूसरा कर कर दिखाएंगे। तो आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अगले न्यू इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ।
टल्कियो कि त्यही भएर।
देखते हैं ये अभी फ्री हो चुका है।
आमा। भयो, त्यो युट्युबलाई छोडिदिनु।